हलो फ्रेंड्स मैं हूं सीमा और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल जिसका नाम है रोस्टिप्स एट होम दोस्तों अगर आप मेरे चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूले तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगे किस तरीके से आपको अपनी फेस की किसी भी टाइव की प्रोब्लम को बड़े ही आसानी से घर में बैटे ही आप दूर कर सकते हैं ज़्यादा एफट की ज़रूतनी है ज़्यादा कोई मुश्किल वाली रेमेडी नहीं है कुछ भी करना नहीं है इसके लिए आपको ना कोई प्रडेक्ट के लिए बराबर अच्छी है यूसफुल है कोई भी इसको यूज कर सकता है कोई भी आपकी एज है इसका कोई भी साइट इफेक्ट नहीं है बड़ी अच्छी रेमेडी है यह तभी मैं आप लोगे साथ शेयर कर रही हूं आप खुद ही रेखेंगे से दो से तीन बार के य लेना है और इसके बाद जो हमारी पहली चीज है वह हमारा पाया पाया मैश किया हूँ वह हमें लेना है एक चमच और इसके बाद जो हमारी दूसरी चीज है वह हमारी ग्रेप्स को भी मैंने मैश कर लिया है यह भी हमें लेना है एक चमच और इसके बाद जो हमारी लास्ट लास्ट चीज़ है वो है हमारा ओरेंज जूस ये भी हमें लेना है एक चमाज तीनों चीज़ों के लेकि हमें मिक्स कर लेना है बस जो आज की हमारी रेमडी है वो त्यार हो गई है अब मैं आपको बताऊंगी आपको इसको किस तरीके से अपने फेस पर अपलाई करना है तो दोस्तों आपको इसको मिक्स कर लिया है मैंने और एक पैक ब्रश लेनी है उसे इस तरीके से इसे आपको अपने पूरे फेस पर लगाना है अगर आप चाहें तो इसको अपनी नेक पर हाथ पर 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 कहीं भी इसको यूज़ कर सकते हैं इसका कोई भी साइड एफेक्ट नहीं है यह जो तीनों ही चीज़ें है अपकी स्किन के लिए बेस्ट कॉंबिनेशन है बस अब यह मेरे पूरे फेस पर लग गया है और मैं बस अब इसको दस मिनट सुखाऊंगी और सुखाने के बाद मैं आपको अपने फेस को क्लीन करके मिलती हूं आपसे दोस्तो जैसकि आप देख रहे हों कि मैं अपने फेस को क्लीन करके आ गई हूं रेमेडी को यूज़ करने के बाद और आप दक रहे होंगे की एक बार के यूसेइ जो मेरा फेस है वो काफ़ी फ्रेश हो गया है बस आपको इस रेमेडी को हफते में दो या तीन बार सिर्फ 10 मिट के लिए ऐसे यूज करना है ठंडे पाने से उसके बाद वोश कर लेना है और इसके एक घंटे बाद तक ना तो आपको कोई कोस्मेटिक यूज करना है ना कोई भी क्रीम वगरा कुछ भी नहीं ना आपको सो लगी हो तो चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू बाई बाई